बिसमिल्लाहरमार रहीम, असलाम लेकूम वियर्स, होफुली आप सब लोग खेरे से होंगे आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर आया हूँ, उसमें हम बात करेंगे जो इंपोर्टन वर्ड की एरलाइन्स हैं और उनके जो कंट्री नेम्स हैं, बाज अब कंट्री नेम्स हैं, बाज अब कंट्री का नाम बता जाता है और उसकी एरलाइन के बारे में पूछ लेता है, पीपीएसी, एफपीएसी एंटियस वग्यारा में तो यह एक आदा MCQs है वो हर पेपर में एरलाइन्स के हवाले से भी पूछा जाता है, तो आज हम इन्हीं एरलाइन्स के बारे में इंशाला बात करेंगे, आप से रिक्रेस्ट हैं अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लें, और जर्मनी, जर्मनी की एक आरलाइन का नाम है, चलते हैं अपने next MCQs की तरफ, which of the following is Russian Airline, इन में से Russian Airline कौन सी है, options हमारे पास है, Aero Float, Russian Float, Aero Asia, Aero Russia, तो इसका जो सही आंसर है, वो A option सही है, Aero Float जो है, यह रशिया की एरलाइन है, और यह रशिया की एरलाइन है, और यह बाइमन एरलाइन बिलोंग स्टूर, बाइमन एरलाइन जो है यह बंगलादेश की एक एरलाइन है, इसमें options इंडोनेशिया, फ्रांस, साथी, अरे भी यह बंगलादेश है, बाइमन जो है वो एक बंगलादेश की एरलाइन का नाम है, चलते हैं next MCQs की तरफ, केसिफिक जो है कसा मिलक की एरलाइन है क्या हो कऊ कंच की एरलाइन, की यह याद रखी के हो किए का का सथ जार्लाइन का नाम है इसका इबिवेशन ऐसे पाकिसान इंटरनेशनल इयर्लाइन को पी आई ए गहा जाता है इसी तरह इस तरह जापान इयरलाइन को J.A.L.J.L. का नाम से जाना जाता है तो अगर इबिवेशन भी देते हैं तो आपने याद रखना है के J.A.L. Japan Air Lines है Next, which of the following is the airline of Holland नीदर्लेंड भी बड़ी इन नीदर्लेंड ल ? रेऑलेंड या इन पंगा सब्सक्च के अर्लेंड या इयरॉरेंड लेडरा इर इर्लाइन रीजी और थे आन्सायों हैाइस सब्सक्त न्यूजिलेंड नॉर्वे जर्मनी या उस्ट्रेलिया तो यह आद रखना है कि आपने यह ऑस्ट्रेलिया की एरलाइन है कैंटर्स एरलाइन चलते हैं अपने नेक्स्ट मक की तरफ जोके ओलमपिक एर बेज के हमाले से ऐलमपिक एर बेज़ इस असका तालोक किस मुल्क के साथ है तो यह जी जी तो सही आंसर जी है वो ग्रीक है, Olympic Airways जो है ये एक ग्रीक की एरलाइन है, उम्हीद आपको वीडियो अच्छी लग रही हो कि ज़रूर इसको लाइक कीज़ेगा, कॉमेंट कीज़ेगा, चलते हैं, नेक्स ताम सी की जरफ, Middle East Airline belongs to which country, Middle East Airline जो है उसका तालोग किस मुलक के साथ है, UAE, Saudi Arabia, Syria, या पिर लबनान, तो इसका जो सही आंसर है, वो है लबनान, Middle East Airline जो है वो लबनान की एरलाइन है, नेक्स ताम सी की देखते हैं, Aero Asia was the airline of, इसमें Aero Asia is नहीं लिखा लिखा है, was the airline of, Aero Asia पाकिसान की एरलाइन थी 1993 से 2007 तक, 2007 में ये क्लैस कर गए थी, क्रैसिस में चले गए थी, जिसके बाश को बंद कर दिया गया था, तो Aero Asia पाकिसान की एरलाइन थी, शाहीन एरलाइन इस एरलाइन आफ, शाहीन एरलाइन जो है, ये भी पाकिस्तान की ही एक एरलाइन है, पाकिस्तान में शाहीन एरलाइन, एर ब्लू इसके लावब, पाकिस्तान इंटरनेशनल एरलाइन, ये सब तमाम एरलाइन जो है, ये उपरेट कर रही हैं, तो शाहीन जो है वो पाकिस्तान से तालग रखती है चलते हैं नेक्स्टम सी की तरफ Freedom Air is the airline of Freedom Air जो है ये किस मुल्की airline है New Zealand, South Korea, Canada, South Africa तो इसका जो सही आंसर है वो है New Zealand Freedom Air जो है ये New Zealand की airline का नाम है नेक्स्टम सी की तरफ चलते है आसियाना एरलाइन is the airline of which country आसियाना एरलाइन जो है ये किस मुल्की airline है जपान, North Korea, South Korea या Malaysia तो इसका जो सही आंसर है वो South Korea है आसियाना एरलाइन जो है ये South Korea की एरलाइन का नाम है नेक्स्टम सी की तरफ देख लेक्ते हैं Emirates is the airline of Emirates तो आप सभी लोग जो है वो Emirates के बारे में जानते होंगे दुनिया की टॉप जो एरलाइन उन में से एक एरलाइन जो है वो Emirates airline है Emirates airline जो है वो UAE यानिके United Arab Emirates की airline है और ये दुनिया की बेहतरीन एरलाइन में से एक airline है इवा एरलाइन बिलॉंग स्टो विच कंट्री वाई एरलाइन जो है ये ताइवान से तालग रखती है इसका सही जान से ताइवान है अमेर्ट करता हूं आपको वीडियो ची लगी होगी अगर आपको मेरी वीडियो ची लगे तो ज़ूर लाइक किज़ेगा और कॉमे